नमस्कार दोस्तों, गुरुकुल में आपका स्वागत है आज हम लोग कलास्टेंथ की हिंदी बुक छितिच से चाया मत छुना कविता को भावार्थ सहित समझेंगे जिसके लेखक कवी हैं गिरिजा कुमार माथुर इनका जन्म सन 1918 में मध्य परदेश के गुना में हुआ चाया मत छुना कविता के माध्यम से कवी यह कहना चाहते हैं कि जीवन में सुख और दुख दोनों की उपस्थिती है यानि की जीवन में सुख और दुख दोनों आते हैं कभी का मानना है कि जो बीत गया उसके बारे में सोचने से कोई फैयदा नहीं बिता हुआ समय यदी अच्छा हो तो कई लोग उसकी खुशनुमा यादों में अपना समय बरबात करते हैं बिता हुआ पल यदी बुरा हो तो लोग उसके बारे में सोच सोचकर अपना शमय खराब करते हैं इससे कोई फैदा नहीं होता इसे सोचकर और भी दुखी हो जाते हैं उसके बदले यदि हम अपने प्रेजेंट वरतमान की तरफ ध्यान दे तो हमारा आज भी ठीक रहेगा और आने वाला कल भी ठीक हो सकता है इसलिए भुतकाल यानि बिते हुए कल को भूल कर हमें अपने व प्राय है यहां कवी का छाया मतलब भरम जो जैसे छाया हम छूते हैं तो वो हमारे हाथ में नहीं आती जब हमारी परचाई धूप से हमारी परचाई बनती है तो अगर उसे कोई छूने की कोशिश करे तो वो हाथ में नहीं आती इसी तरह बीती हुए यादों को कभी कह रह क्योंकि जो बीत गया है वो समय हमारे हाथ नहीं आएगा वो चीजे हमारे हाथ दुबारा नहीं आएंगी मन होगा दुख दुना मतलब हम अगर उनको बीती हुई बातों को याद करेंगे बीति हुई बातों को याद करने से मन में जो दुख है वो दुना हो जाएगा दुना मतलब दुगुना यानि बढ़ जाएगा जो पहले से हमारे मन में दुख होता है उन्हें याद करने से जो हमारे से छेन गई है उनका दुख हमारे मन में फिर से दुगना हो जाएगा और भी बढ़ जाएगा जीवन में है सुरंग सुधिया सुहावनी, छवियों की चितर गंध फैली मनभावनी यहां कवी कह रहे हैं कि जीवन में जो है सुरंग मतलब रंग बिरंगी सुधिया मतलब यादें सुहावनी जो अच्छी लगती हैं कवी कह रहे हैं कि जीवन में रंग बिरंगी यादे होती हैं पहले जो बीत गया है जीवन उसमें हमारी रंग बिरंगी यादे थी जो सुहा उन्हें चित्र गंध फैली मन भावनी जब हम पुरानी यादे अपने मन में लाते हैं, अपने दिमाग में लाते हैं, तो उन यादों के अंदर जो व्यक्ति हमारे साथ जुड़े होते हैं, उनकी छविया, उनके पिक्चर्स हमें दिखने लग जाती हैं, उनके चित्र दिख अच्छा भी लगने लगता है, अगर हम पुरानी बातों को याद करते हैं, तो उनका दृष्ष भी हमारे सामने आने लग जाती है, उनकी गंध भी हमारे आसपास महसूस होने लगता है, और मन को भी अच्छा लगने लग जाता है, तन सुगंध सेस रही बीत गई यामने, पर अब ये सुगंधी सेस रह गई है मतलब बाकी रह गई है बीत गई आमने मतलब वो रात अब वो प्यार भरी रात जो कवी ने अपने प्रियसी के साथ बिताई थी वो अब नहीं है बीत गई है बस अब उसकी याद ही रह गई है इसलिए कवी कह रहे है सुगंध ही सेस रह गई है बाकि वो रात तो बीत ही गई है कुंतल के फुलों की याद बनी चांदनी कुंतल मतलब बाल कवी के प्रियसी के बालों के अंदर जो फुल लगे हुए थे उनकी जो याद है वो चांदनी को देख कर आती है चांदनी को जब भी देखते हैं तो वो बालों के अंदर जो फुल लगाती थी कवी की प्रियसी वो कवी को याद आ जाती है अब वो चांदनी बन गए है कवी ऐसा महसूस कर रहे है कि वो फूली जो है वो चांदरी बन गए है भूली सी एक छुवन बनता हर जीवित छन चाया मत छूना मन होगा दुख दूना अगर भूल से भी कवी कह रहे हैं कि थोड़ा सा भी अगर उस पुरानी बात को मैं याद कर लेता हूं छू जाता हूं उन पुरानी यादों से तो बनता हर जीवित छन लगता है कि अभी जीवित ही सामने वो पल आकर खड़ा हो गया है छन मतलब पल वो पल जीवित होकर कवी के सामने जीवित होकर आकर खड़ा हो जाता है और फिर दुख देने लगता है क्योंकि वो जो लोग हैं वो अब कवी के साथ नहीं है इसलिए उनकी जो याद है कवी को दुख देती है इसलिए कवी कह रहे हैं पुरानी जो बाते हैं बित चुकी जो अतीत पास्ट की जो बाते हैं उनको कभी भी याद मत करो, छाया मत छूओ, इससे मन के अंदर जो दुख है बढ़ जाएगा, दुगना हो जाएगा यश है या न वैभव है, मान है न सरमाया, जितना ही दोड़ा तू, उतना ही भरमाया यहां कभी कह रहे हैं कि चाहे हम कितना भी यश पाले, कितना भी वैभव पाले, मान पाले, सरमाया मतलब पुंजी, पुंजी पाले लेकिन मन के अंदर जो है वो हमारे कभी भी संतुष्टी नहीं होती, कभी भी तसली नहीं होती, चाहे हम कितना भी वैभाव पाले, कितना भी मान पाले, आखिर में अंत में हमें ऐसा लगता है कि हमने कुछ नहीं पाया, हमारे पास कुछ नहीं है, जितना ही दोडा तू, उत तब कुछ भी पा लिया, फिर भी मन के अंदर शांती क्यों नहीं है, भरमाया मतलब हम भरम में पड़े रहते हैं, चाहे हम कितना भी चीजों के पीछे पड़े रहें, फिर भी हमें मन की शांती नहीं मिलती, भरम में ही रहते हैं हम. प्रभुता का शरन बीम्ब केवल मिर्ग तृष्णा है हर चंद्रिका में छीपी एक रात कृष्णा है यहां कवी कह रहे हैं कि प्रभुता यानि कि हम चाहे कितने भी बड़े बन जाए कितने भी अमीर आदमी बन जाए कितनी भी चाहे हमारे समाज में छवी बन जाए चाहे हम उसका कितना भी सहारा ले ले शरन ले ले मतलब चाहे हम कितना भी हम उचा उठ जाए केवल मरिग तृष्णा है मतलब फिर भी हमें ऐसा लगता है हमने कुछ नहीं पाया ये जैसे म्रिग तरिशना है कि जैसे हिरन को जब रिगिस्तान में हिरन होता है तो उसको जब प्यास लगती है तो उसको लगता है कि हर तरफ पानी ही पानी है पर जब वो थोड़ी दूर आगे जाकर देखता है तो वो पानी नहीं वो धूप की जो चमक होती है उसके कारण उसे लगता है कि रेत पर पानी का समंदर है पर आगे जाकर जब वो देखता है तो उसे पानी नहीं वो रेत ही दिखती है इसी परकार हम कितना भी कुछ पाले हमें जो है वो प्यास हमें बनी ही रहती है यानि कि भौतिक सुख चाहे हम कितनी भी पाले लेकिन कितनी भी सुख सुविधा पाले हमारे अंदर की जो प्यास है वो खत्म नहीं होती बनी ही रहती है और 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 चाहिए चाहे कितना भी तसली नहीं होती। चाहे हम कितना भी पाले। यह है कि रोजचांद खिलता है पर एक दिन नहीं भी आता यानि कि सुखों के पीछे दुख जरूर आता है ये तो नियती है सुख और दुख आना जाना है एक बार सुख आएगा तो दुख भी आएगा ही जो है यतार्त कठिन उसका तू कर पूजन चाया मत छूना मन होगा दुख दूना अब कवी कह रहे है कि जो तुमआरा आज है सत्य है सच है पूजन मतलब कठोर जो तुमआरा इस टाइम जो तुमआरा ताइम अच्छा नहीं चल रहा है तो फिर तू उसको स्विकार करो पूजन कर मतलब स्विकार कर उसका सामना कर उसको फेस कर चाया मत छुना मन होगा दुख दुना और पिछली बातों को याद करके जो है वो अपने मन को और दुखी मत कर कि पहले मैं सुखी था पहले मेरा इतना अच्छा टाइम चल रहा था अगर इस टाइम तेरा टाइम अच्छा नहीं चल रहा या तू अब दुखों से घिरा है तो भी तू उसको भी स्विकार कर और पिछली बातों को याद कर अपने मन को दुखी मत कर कवी यहां कह रहे है कि दुविधा में रहने के कारण साहस होते हुए भी हम जो हैं वो कदम नहीं उठा पाते क्योंकि हमें रास्ता नहीं दिखाई देता क्योंकि हम दुविधा में रहते हैं और हमारा जो साहस है वो दुविधा में रहने के कारण हमें आगे नहीं बढ़ने देता दब जाता है, हमारा साहस और हमें रास्ता नहीं दिखाई देता इसलिए पिछली बातों की दूईधा में हमें नहीं रहना है अपने साहस से हमें आगे बढ़ना है देह सुखी हो पर मन के दुख का अंत नहीं यानि की अगर चाहे हमारा जो तन सरीर है सुख सुविधाओं से संपन है हमारा तन और जो है सारिक सुख सारे हमें मिल रहे हैं लेकिन मन के अंदर जो दुख होते हैं उनका कोई अंत नहीं होता वो तो हमें अंदर ही अंदर काटते रहते हैं इसलिए मन के अंदर ऐसी पिछली बातों को हमें नहीं लाना चाहिए जो हमें दुख है ना चांद खिला शरद रात आने पर क्या हुआ जो खिला फूल रस बसंत जाने पर यहां कवी कह रहे है कि दुख तो होता ही है कि ना चांद खिला मतलब चांद खिला नहीं शरद की रातरी आने पर चंदरमा ना खिले तो दुख तो होगा ही कहने का अभipra ये है कि जिस टाइम मुझे सुख मिलने चाहिए थी उस टाइम हमें सुख नहीं मिले तो दुख तो होता ही है अब अगर चंदर्मा जो है वो शरत पुरुनिमा की रात नहीं खिलेगा तो उस रात तो उसे पका ही खिलना होता है और अगर उसरा चंद्रमा न खिले तो दुख तो होता ही है तो यदि बात कवी कह रहे हैं कि अगर उस टाइम जिस टाइम उन्हें सुख मिलने चाहिए थे अगर उस टाइम सुख न मिले टाइम समय निकल गया तो मन में दुख तो होता ही है पर क्या हुआ जो खिला फूल रस बसंत जाने पर तो कवी कह रहे हैं कि क्या हुआ बसंत के चले जाने पर भी अगर फूल खिल गया तो क्या हो गया अब उसका आनंद ले सकते हैं पिछली बातों को याद करके जो अब इस समय हमें जो कुछ मिला है वो हम हाथ से क्यों जाने दे यानि कि बसंत रितु के चले जाने पर जब फुल खिल गया है तो हमें उसका आनंद लेना चाहिए यानि कि टाइम बितने पर हमें अगर सुख मिल गया है सुख मिल रहा है तो हमें उसका आनंद लेना चाहिए पिछली बातों को याद करके कि हमें उस टाइम सुख नहीं मिला था तो अपने मन को दुखी नहीं करना चाहिए कवी कह रहे हैं कि जो नहीं मिला उसे तू भूल जा और कर तू भविश्य वरन मतलब अब आगे का जो तुम्हारा फ्यूचर है भविश्य है उसके बारे में तू सोच अपने फ्यूचर का प्लानिंग कर अपने वरतमान प्रेजेंट को शंभाल यानि कि जो प्रेजेंट है और जो फ्यूचर आएगा उसके बारे में सोच भविस्य की सूच जो पिछला बित गया उसको याद करने से कुछ नहीं होगा उसे याद करने से तो बस दुखी ही होगा छाया मत छूना, मन होगा दुख दूना इसलिए पुरानी बातों को याद मत करो इससे जो है मन के अंदर दुख बढ़ जाएगा ठीक है जोस्तों आई होप वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करे, लाइक करे, सेर करे, सब्सक्राइब करे जय हिंद, वंदे, मात्रम